नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं Vodafone Idea लिमिटेड स्टॉक के बारे में। सो गाइस, इस स्टॉक पर कितनी ज़्यादा पॉजिटिव अपडेट निकल के आ रही है, पॉजिटिव खबरें काफ़ी ज़्यादा निकल के आ रही है और साथ ही साथ दोस्तों इस स्टॉक के दोस्तों जो टारगेट्स है वो भी कहीं ना कहीं चौंका देने वाले नज़र आ रहे हैं। और आखिरकार दोस्तों इस स्टॉक पे अभी तेज़ी क्यों नज़र आई है, इस चीज़ पर भी बड़ी अपडेट निकल के आई है। जानकारी काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। प्राइस पर सीधे चर्चा की जाए तो तेरह रुपये अट्ठावन पैसे पर आज का सेशन क्लोज हुआ है, जो एक काफ़ी अच्छी क्लोजिंग हम इस प्राइस पॉइंट पर कह सकते हैं, क्योंकि कंपनी के जो रिटर्न्स है वो काफ़ी अच्छे इंप्रूव हो रहे हैं। साथ ही साथ आज का जो सेशन तेज़ी के साथ जो क्लोज हुआ है, पौने तीन प्रतिशत की तेज़ी के साथ मार्केट क्लोज हुआ है, क्योंकि पिछले लंबे समय से इस स्टॉक पे गिरावट देखने को मिली। लास्ट पिछले पाँच मार्केट सेशन पर भी इस स्टॉक पे जो गिरावट रही वो काफ़ी चौंका देने वाली, क्योंकि पंद्रह रुपये अट्ठारह पैसे से इस स्टॉक पर गिरावट बढ़कर तेरह रुपये छः पैसे तक भी नजर आई और रिटर्न्स पिछले पाँच मार्केट सेशन में काफ़ी नेगेटिव नज़र आ रहे हैं। और लास्ट एक महीने पे तो और भी ज़्यादा काफ़ी गिरावट रहने वाली है, जो पंद्रह दशमलव अट्ठारह परसेंट की नज़र आएगी। लास्ट छः महीने की अगर बात की जाए तो लास्ट छः महीने में एवरेज गिरावट इस स्टॉक पे ज़्यादातर नजर आई है। पर लास्ट वन ईयर की अगर बात की जाए तो लास्ट वन ईयर में एवरेज प्राइस रिटर्न्स के तौर पर पॉजिटिव रही है। और आखिरकार दोस्तों इस स्टॉक पर कुछ जो अपडेट्स निकल के आ रही है तो वो सबसे इंपॉर्टेंट, Vodafone Idea ने फंडिंग की ज़रूरतों के लिए दोस्तों पीएफसी आरईसी से संपर्क किया है और तीन साल के लिए पूंजीगत व्यय और रखरखाव की लागत को पूरा करने के लिए धन की आवश्यकता जताई है। अभी के टाइम जो निकल के आ रहा है कि Vodafone Idea ने पच्चीस हजार करोड़ रुपए के फंडिंग गैप को पूरा करने के लिए सरकारी स्वामित्व वाली कंपनी ऋणदाता पावर फाइनेंस कॉर्प पीएफसी और आरसी लिमिटेड से दोस्तों ऋण के लिए अभी संपर्क किया है, कर्ज के लिए जो है संपर्क किया है। तो यानी कि कहीं ना कहीं अगले तीन वर्षों में पूंजीगत व्यय और रखरखाव के लिए धन की जो आवश्यकता है उसके लिए अभी कंपनी ने फंड की आवश्यकता जो है जाहिर की है। और आंशिक वित्त पोषण के लिए भारतीय स्टेट बैंक के साथ भी चर्चा ऑलरेडी कंपनी की चल रही है, जो कहीं ना कहीं एक अच्छा पॉजिटिव अब खबर निकल के आ रहा है कि ईटी को पता चला है कि Vodafone Idea ने हाल ही के हफ्तों में मध्य अवधि के फंडिंग जरूरतों को पूरा करने के लिए लोन के लिए सरकारी स्वामित्व वाली कंपनियों से भी संपर्क किया है। तो कहीं ना कहीं पॉजिटिव अपडेट रहने वाली है। अब एक्सपर्ट की और बड़ी जो रेटिंग कंपनियों की जो रेटिंग जो फर्म है उनकी तरफ से कुछ अपडेट निकल के आ रही है। तो एनडीटीवी प्रॉफिट की तरफ से दो दोस्तों आज अपडेट निकल के आई कि Vodafone Idea के स्टॉक पर आउटलुक ने दोस्तों विश्लेषकों को विभाजित कर दिया है। सिटी और बनाम गोल्डन गोल्डमैन सैक्स से, तो इन दोनों की दोस्तों अभी के टाइम राय अलग-अलग नजर आ रही है। वीसीटी ने दोस्तों वीआई पर खरीद रेटिंग बरकरार रखी है। हालाँकि दोस्तों स्टॉक को उच्च जोखिम से जुड़े रहने की भी संभावना बताई है कि ये स्टॉक उच्च जोखिम में जुड़ा हुआ है, जबकि गोल्डमैन सैक्स ने दोस्तों लगभग तिरासी प्रतिशत गिरावट के साथ इसे बेचने की रेटिंग कंटिन्यूसली बरकरार दी है। तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं दोस्तों दो भागों में बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। तो ये कहीं ना कहीं आगे चलकर हमारे लिए कन्फ्यूजन बड़ा पैदा कर सकता है, क्योंकि दोस्तों ये दोनों जो फर्म है वो बड़ी बड़ी है और क्योंकि दोस्तों उनके जो एनालिसिस है, उनके जो टारगेट्स है, वो कहीं ना कहीं खरे उतरते हुए भी पिछले टाइम लंबे वक्त से देखने को नजर आए हैं। क्योंकि दोस्तों सिटी का जो आशावादी रुख नजर आ रहा है, क्योंकि सिटी ने खरीद रेटिंग बनाए रखने के लिए वोडाफोन में बने रहने का जो टारगेट है वो रखा है और इसमें दोस्तों स्टॉक को नब्बे दिवसीय उत्प्रेरक निगरानी से हटा दिया है। कहीं ना कहीं अभी के टाइम गोल्डन मैन सेक्स की तरफ से सतर्क दृष्टिकोण भी रखा गया है। उन्होंने बताया कि गोल्डन मैन ने वोडाफोन पर बेचने की जो रेटिंग है वो बरकरार रखी है और लक्ष्य मूल्य ढाई रुपये तक प्रति शेयर पर रखा जाएगा, जो लगभग तिरासी प्रतिशत की गिरावट दर्शा सकता है। इस चीज़ पर दोस्तों एक अपडेट बड़ी यहाँ पे जो निकल के आई है, लास्ट टाइम आज ही देखने को मिली है कि दोस्तों कंपनी में जो बिरला ग्रुप के दोस्तों जो मुख्य जो मालिक है उन्होंने दोस्तों कंपनी के अंदर बड़े जो है खरीद शेयर किए हैं, तो बड़े शेयर खरीदते हुए नजर आए हैं। तो वो कहीं ना कहीं दोस्तों एक पॉजिटिव अपडेट के तौर पर हमें देखने को मिल रहा है कि जो डेटा है वो कहीं ना कहीं इंप्रूव कर सकता है। मंगलम बिरला ने दोस्तों एक बड़े इन्वेस्टर अभी कंपनी के अंदर किया है, बड़े जो शेयरों की जो खरीदारी है वो की है और यहाँ पे पता चलता है कि दोस्तों कहीं ना कहीं बड़ा इन्वेस्टमेंट इस कंपनी के अंदर फिर से नजर आया है, क्योंकि मंगलम बिरला ने 6 सितंबर को vodafone idea में एक पॉइंट छियासी करोड़ रुपए के शेयर खरीदे, जबकि प्लानी इन्वेस्टमेंट ने उसी दिन दोस्तों 30 लाख शेयर खरीदे थे, क्योंकि दोस्तों उस दिन इस स्टॉक पे काफ़ी बड़ी गिरावट थी और इसी गिरावट का फ़ायदा दोस्तों एक्चुअल मार्केट के जो इन्वेस्टर है वो उठाते हुए नजर आ रहा है, क्योंकि दोस्तों vodafone idea में 6 सितंबर को 11% से अधिक की गिरावट थी और इसी का फ़ायदा दोस्तों बड़े लोग उठाते हुए नजर आए हैं। तो उम्मीदन कहीं ना कहीं जो इम्प्रूवमेंट है इसकी जो खबर ये निकल के आई है दोस्तों बिरला वाली, तो ये दोस्तों एक बड़े वक्त के बाद नजर आई है, क्योंकि आज डेट हो चुकी है दोस्तों 10 सितंबर और 6 सितंबर की ये बात है। तो कहीं ना कहीं निवेशकों को दोस्तों जब ये बात पता चली तो वापस कहीं ना कहीं बायबैक का जो रुख है वो बदलता हुआ नजर आया है। तो अभी कंपनी के अंदर जो सबसे मेन चीज़ निकल के आ रही है कि कर्ज, अपने कर्ज को कम करने के लिए दोस्तों जो है कहीं ना कहीं फंड रेजिंग की जो आवश्यकता है वो सच में कंपनी को पड़ रही है। आगे चलकर इंप्रूव जो है कहीं ना कहीं डेटा के तौर पर नज़र आ सकता है और कंपनी का इस प्रकार फंड रेज करती है और कंपनी आगे चलकर लंबे वक्त में अगर कर्ज मुक्त हो भी जाती है तो आने वाले टाइम में कंपनी डिविडेंड बोनस पर अगर चर्चा भी कर सकती है। तो ये एक पॉजिटिव डेटा के तौर पर नज़र आ रहा है, क्योंकि अभी कंपनी के अंदर प्रमोटर्स की हिस्सेदारी काफ़ी अच्छी नज़र आ रही है। साथ ही साथ कंपनी की सेल्स पर अगर हम बात करें तो कंपनी की ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट जो सेल्स है वो इंक्रीज होती हुई नजर आई है। पर लास्ट टाइम क्यू वन के लेटेस्ट अपडेट पर कंपनी की थोड़ी सेल में गिरावट रही है, पर कहीं ना कहीं कंपनी के जो कर्ज, जो खर्च है और जो कर्ज है, जो लॉसेस है वो फिर से घटते हुए नजर आ रहा है, क्योंकि कंपनी का जो रिटर्न है वो लास्ट ईयर बीस प्रतिशत निकल के आ रहा है और सेल्स की ग्रोथ में एक बार फिर से थोड़ी सी नेगेटिविटी नजर आए, पर प्रॉफिट की ग्रोथ में एक अच्छी खासी रिकवरी रहने वाली है। पिछले तीन सालों के अंदर बारह प्रतिशत की तो लास्ट ईयर कंपनी की तीन प्रतिशत की गिरावट निकल के आ रही है। तो कहीं ना कहीं इन चीज़ों में जो डेटाबेस है वो इंप्रूव कर सकता है। और तो सेकेंडरी जो रीजन होने वाला है कि तेज़ी का, वो ये देखने को मिल रहा है कि दोस्तों ओवरबोट सॉरी ओवरसोल्ड जोन में कंपनी का जो चार्ट पैटर्न था वो कारोबार कर रहा था और इसी के बदौलत कहीं ना कहीं मार्केट में दोस्तों जो बाय बैक है वो काफ़ी अच्छा होता हुआ भी देखने को नजर आया, क्योंकि यहाँ पे कंपनी ने साढ़े सत्ताईस अंकों तक दोस्तों ओवर सोल्ड जोन पे कंपनी का चार्ट इंडिकेटर जो आरएसआई इंडिकेटर जो था वो कारोबार कर रहा था और इसी के बाद मार्केट में वापस जो है बायबैक के तौर पर बड़े निवेशकों की एंट्री हो चुकी है, क्योंकि दोस्तों वो करोड़ों शेयर बाय कर रहे हैं, तो इस वजह से पर शेयर पर उन्हें दोस्तों पाँच पैसे का बिगर प्रॉफिट होता है, तो कहीं ना कहीं वो बड़े प्रॉफिट को गेन करते हुए नजर आने वाले हैं। उसके साथ साथ कहीं ना कहीं कंपनी का डेटाबेस अगर देखा जाए तो वो पॉजिटिव नज़र आएगा, क्योंकि आज के सेशन पर कारोबार की अगर हम बात करें तो आज के सेशन में जो कारोबार नज़र आ रहा है वो भी काफ़ी बढ़िया, वॉल्यूम काफ़ी स्ट्रॉन्ग रही है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे चौवालीस करोड़ बयालीस लाख तिरासी हज़ार चार सौ बानवे जो शेयर है वो कहीं ना कहीं काउंटर पर काउंटर के तौर पर कारोबार हुआ है, जो काफ़ी अच्छा नज़र आ रहा है। साथ ही साथ यहाँ पे डिलीवरी काफ़ी शानदार निकल के आई है, जो बत्तीस पॉइंट सैंतीस प्रतिशत की भारतीय बाजार काफ़ी अच्छे कारोबार करते हुए नज़र आ रहे हैं। और अभी के टाइम कंपनी की में अगर बात की जाए प्री ओपन मार्केट की, तो प्री ओपन मार्केट के लिए कल फिर से सेलिंग की तरफ डेटा देखने को नज़र आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे एक करोड़ उन्नीस लाख बहत्तर हज़ार जो शेयर है वो सेलिंग पे जा रहे हैं और साढ़े बावन लाख शेयर दोस्तों बाइंग पर नज़र आ रहे हैं। तो ज़मीन आसमान का अंदर दोस्तों बाई सेल पे भी नज़र आ रहा है, क्योंकि सेलर्स की जो क्वांटिटी है वो बायर्स के मुकाबले दोगुनी नज़र आ रही है। तो उम्मीदन रिकवरी का जो चांसेस है वो कहीं ना कहीं ऑपरेटर्स का गेम पे देखने को मिल सकता है। फिलहाल उम्मीद करूंगा जानकारी आप लोगों को पसंद आई होगी। पसंद आई वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए हो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर देना और जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर से कर देना। और आपकी नज़र में कोई पेनी स्टॉक हो तो उसकी जानकारी कमेंट में पिन कर देना, एनालिसिस करके आपको जल्दी बता दिया जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय Shri Krishna. Thanks for watching this my video. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।